भाई हमारे साथ इतना बड़ा वाला फ्रॉड हो रहा है जिसे जानकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। बारह सौ करोड़ से भी ज्यादा लूट लिए गए, फिर भी सरकार चुपचाप दिख रही है। तो आइए जानते हैं कैसे इन रेलवे वालों ने बारह सौ करोड़ से ज्यादा रुपए लूट ली सिर्फ वेटिंग की टिकट को कैंसिल करके। तो ये कैसे काट रहे हैं? एक आरटीआई से पता चला है कि रेलवे वाले क्या कर रहे हैं कि ट्रेन की एक डिब्बे में सात सौ बीस सीटें हैं और वो कंफर्म होने के बाद भी छह सौ से ज्यादा तक और भी वेटिंग टिकट की एसू कर देते हैं। एक रिपोर्ट में पता चला है रेलवे वालों ने दो हज़ार इक्कीस में ढाई करोड़ वेटिंग टिकट कैंसिल करके 242 करोड़ रुपए लूटे। दो हज़ार बाईस में साढ़े चार करोड़ वेटिंग टिकट कैंसिल करके 440 करोड़ लूटे और दो हज़ार तेईस में पांच करोड़ वेटिंग की टिकट कैंसिल करके 500 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली। क्योंकि वेटिंग टिकट जो कैंसिल किया जाता है उसमें साठ प्रतिशत की कटौती होती है और ई टिकट पर सर्विस चार्ज अलग से लगता है पंद्रह से तीस रुपया तक का। यह गलत है या सही कमेंट करके जरूर बताएं।